आज मैं बना रही हूं अर्बी की सबजी जो कि ड्राई बनेगी और फ्राई बनेगी तो यह बहुत ही टेस्टी स्टाइल से यह अर्भी, अर्भी को सब से पहले हमने क्या करना है अच्छे से वाषछ करके उसको पील कर लेना है और उसको चिप स्टाइल में हमने कट करना है ऐसे लंबा-लंबा ये देखें, ऐसे अर्भी को अच्छे से हमें लंबा-लंबा कट करना है ये मैंने 1.5 kg अर्भी लिए है फिर हमने प्याज लेने हैं 2-3 प्याज लेने हैं मेडियम साइज के प्याज भी उसमें जादा लेना है इसको भी लंबा-लंबा काट लेना है इस तरह से लंबा और गार्लिक हमने यूज करना है लसन हम इसमें अदरक नहीं उसकरेंगे सिर्क लसन यूज करेंगे लसन को भी हमने लंबा काट लेना है टमाटर हमने लिया हैं दो से तीन टमाटर और हरा धन्या लिया है गारनेश के लिए अब मैं आपको बताती हूँ मसाले एक चीज़ का आप जरूर धियान रखें जब भी आप अरवी को वाश करें तो या तो आप अपने हांड में ओईल लगा ले या फिर गलवस पहन ले क्योंकि इससे जो होते बहुत जब आप कच्ची अरवी चीलते हैं तो उससे बहुत इचिंग हो जाती है हैंड में तो आप ये जरूर ये step follow कर लें नहीं तो आपके हैंड में बहुत इचिंग हो जाएगी gloves पहन ले या फिर boil लगा ले हाथ में थोड़ा सा और या तो उसको थोड़ा सा half boil कर लें half boil से पर वो इतनी अच्छा से fry नहीं होगी तो ये कच्ची ही ठीक रहेगी तो आपको कच्चे में ही इसको छीलना है और जब ये कच्ची अरवी है रॉर भी है इसको रॉर भी को ही आपको चिप स्टाइल में कट करना है मसालों में हमारे बिलकुल नॉर्मल मसाले यूज होंगे रेड चिली पॉडर, लाल मिर्च का पॉडर, नमक हमने लिए हैं सबजी मसाला, हल्दी, जीरा और हींग बस इतने ही इसमें मसाले पढ़ेंगे बहुत कम मसाले और यह बिना कम मसालों के बहुत टेस्टी बनती है बस हमें इसे थोड़ा सा तीखा बनाना है मिर्च इसमें हमने ज़्यादा डालनी है और हम यूज करेंगे इसमें थोड़ा सा वाइट सिर्का, वाइट पैनेगर अब हम रेसिपी बनाना शुरू करते है मैंने कड़ाई लिये, कड़ाई में तेल डाला है मैंने सर्सो ओयल यूज किया है सर्सो के ओयल में अरवी बहुत अच्छी बनती है और इसके जो इछी नस होती है वो भी सर्सो के ओयल से निकल जाती है तो सरसोक ओयल से यह तेस्टी बनती है सब मैंने सरसोक ओयल अच्छ से गरम कर लिया है अब हम इसमें डालेंगे सबसे पहले जीरा जीरा हमारा थोड़ा ब्राउन हो जाएगा अब हमने डाल देनी है अपनी अर्वी इसको हमने प्राई करना है तेल हमारा अच्छ से गरम हो जाना चाहिए हमने अपनी सारी अर्वी डाल दिया इसे अब हम फ्राई होने दे रहे हैं और इसको फ्राई भी हमें हाई फ्लेम पे करना है अच्छ से देखे हमारी अर्वी फ्राई हो रही है जैसे हमारी अर्वी थोड़ी हलकी फ्राई हो जाए हाई फ्लेम में ही तो हमने क्या करना है यह जो चॉप टमैटोस थे इनको डाल देना है यह भी इसके साथ फ्राई होंगे हमने सारे टमैटोस डाल दिये हैं इनको बस इसके साथ अर्वी के साथ हम फ्राई करेंगे अच्छ से हमें फ्लेम हाई ही रखनी है गैस की क्योंकि हम फ्राई कर रहे हैं इस तरह से अर्वी बनाने से बहुत टेस्टी बनती है यह आप अर्वी आप ऐस अपसाइड सब्जी जैसे डाल शावल बनाते हैं तो इसके साथ रोटी के कॉंभीनेशन के साथ पराठे कॉंभीनेशन के साथ साइड सबजी के दाल रोटी के साथ आप इसको सब कर सकते हैं यह पराथे के साथ भी बहुत अच्छी लगती है देखिए हमारे तेमाटर थोड़े प्राइ हो चुके हैं अब इस वक्त हमने क्या करना है जो हमने लसन काट के रखा था उसको डाल देना है इसको भी प्राइ कर लेंगे मैंने दस ते बारा लसन के पीसिज लिये पे लसन के फ्लेक्स होता है अच्छे से हमने इसमें गार्लिक डालना है अब गार्लिक को भी प्राइ होने देंगे हम लसन को अपने अभी आपने कोई भी मसाले एड नहीं करना है सरफ चीरे में इसको फ्राइ करना है जब हम इस तरह से एक-एक करज़ां के इंग्रीडियंस इसमें डालते हैं तो हमारे तो जो हमारी अर्भी है वो अच्हे से इनको अब्सॉर्ब कर लेकिन इनके flavors को जैसे अभी टेमाटे डाला फिल लसन डाला तो वो अच्छे से उसको उसके flavors को ले लेगी और बहुत ही अच्छा टेस्ट देगी इसको हिलाते रहना आपने और साथ-साथ यह पक्ती भी जाएगी बस हमारा गरलिक पीज में fry होगय है, लसन अच्छे से fry होगय है अब क्या करने हैं हमने अब डाने हैं अपने प्याज जो हमने कटके रखे थे और इसी के साथ हम प्याज में डालेंगे एक चमचь वाइट वेनिगर अब फोड़ा सा इक चंबалог से थोड़ा जबार क्योंकि हमें प्याज का क्रण्च चाहिए फ्राई हो रहा है क्यूंकि हमारी सारी मैं हली है पैजब भी इसके साथ अच्छे से प्याज को ऐसरो हे हमारे प्याज भी अच्छे से फ्डोड़े टॉस हो गए हैं इसके साथ हमारी अर्भी के साथ अच्छे से ब्लेंड हो गए हैं अब हमने ग्यास की प्लेम बिल्कुल कम कर दी नहीं है और आप एके करके अपने मसाले डालने हैं सबसे पहले में डाल रही हूं नमक मिर्च पॉडर में जादा डाल रही हूं कि इस पाइसी अच्छी लगती है सबजी मसाला थोड़ी सी हल्दी बहुत कम हल्दी बस इसको मिला लेंगे अच्छी से सारे मसालो को अब डालेंगे हींग थोड़ी सी हींग इसको भी मिला लेंगे हमारे सारे मसाले अच्छी से मिल गए है इसमें अब हमने क्या करना है कैस की ख्लेम बिल्कुल सेंब कर देनी है और इसको ढख देना है और पांच मिन तक पकाना है सिर्फ पांच मिन ने यह बनके तयार हो जाएगी वस इसको में कवर करके सेंब में हमने अपने अर्बी को देखेंगे और गैस की ख्लेम हमने पिल्कुल कम करती है पांच मिन्ट हो गये हैं अपनी अर्बी को देखेंगे देखे ये रिडी है ये पक चुकी है अच्छे से और पहले फ्राई हो गई थी अब अच्छे से सारे फ्लेवर्स को उसने ले लिया है और ये अच्छे से पक गई है अब देख सकते हैं ये देखे माश हो रही है हाथ से तो ये पक गई है और इसने देखे नीचे से हमारा ओयल भी जो है वो भी ये चिपक नहीं रही है नीचे देखे इसने वो भी छोड़ दिया है तो ये बनके तयार है और ये इस तरह से बहुत टेस्टी बनती है आप उपर से थोड़ा सा चटपटा पसंद है, तो आप इसमें इस वक्त अपना नमक टेस्ट करके इसमें चाट मसाला डाल सकते हैं, उससे यह थोड़ी और चटपटी और टेस्टी लगेगी आपको, यह बस तयार है, अब हम इसमें थोड़ा सा हराधनिया डालेंगे, इसको भी थोड़ा मिला लेंग यह बहुत जल्दी बन जाती है, बस इसमें कटिंग में थोड़ी सी हमें वो आती है, उसके लिए हमें थोड़ा प्रिकॉशन लेना होता है, या तो गलब स्पैनने होते हैं, या फिर थोड़ा सा ओयल लगाना होता है, हाथ में, बस यह रेडी है, अब हम इसकी हो चुकी है, आप देख सकते हैं, यह बहुत ही टेस्टी बनी है, मैंने टेस्ट करके देखी है, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है, तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, थैंक्स पो वाचिंग, य सकते हैं, जिचानल को सब्सक्राइब करते हैं, यह बहुत है, व सब्सक्राइब करे दो जाल व spontते हैं, एक करिए, मैंने हैं, औरघासे ढ marketed डalnya हैं, प्लाइब करेंट हैं, यह ज कर दो दो किम उतरा तो 같아 क einz Украї-ष्टे मेरे चाफः, भ्हाफ़ा च्पिछी बनी हैं, बो प